नमस्कार दोस्तों, किसी फीमेल को पीरियड्स के दौरान पेट में दर्द क्यों होता है, पेट में सेवन, चिड़चिड़ापन, मूड स्विंग ये सब क्यों होता है, क्रैम्प क्यों आता है, कभी ये सोचा है? मेडिकल में एक टर्म है डिसमेनोरिया। जब किसी फीमेल को ये सब सिम्टम्स होते हैं, महिलाओं को यही कंडीशन मानी जाती है। अब ये क्यों होता है, कैसे होता है, चलिए ढंग से जान लेते हैं। डिसमेनोरिया किसी भी फीमेल को दो प्रकार से हो सकता है। एक प्रकार जिसे कहते हैं प्राइमरी डिसमेनोरिया, इसमें फीमेल को शारीरिक रोग के कारण ही पीरियड से दो तीन दिन पहले या पीरियड्स के समय एब्डोमिनल पेन हो सकता है और इसका एग्जैक्ट कारण अभी तक ढूंढा नहीं जा सका है, पर कुछ बातें इसके कारण हो सकती है। जैसे अगर गर्भ में पड़ रही बच्ची जब उसका यूटेरस बन रहा होता है उस समय जब कोई गड़बड़ी हो जाए, ढंग से व्यक्ति का गर्भाशय डेवलप ही ना हो पाए, तो ऐसा हो सकता है कि व्यक्ति को डिसमेनोरिया होगा। एडल्ट होने पर अगर हार्मोन बहुत ज़्यादा रिलीज होने लगे तो भी ये मसल को कॉन्ट्रैक्ट करता है। फिर गर्भाशय के बिन स्वेल हो जाए या फिर फीमेल्स के गर्भाशय के अंदरूनी लाइनिंग के अंदर से कुछ ऐसे केमिकल रिलीज होने लगे जैसे प्रोस्ट, जो औरतों के गर्भाशय को बहुत ही तेज़ी से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, मतलब उनको सिकोड़ते हैं तो कभी फैला देते हैं। प्रोस्टाग्लैंडिन वही केमिकल होता है जो हमारे ब्लड में रहकर बुखार के समय हमारे टेम्परेचर को बढ़ाने का सिग्नल देता है। हाइपोथैलेमस, आपको बता दें, प्रोस्टाग्लैंडिन एक नेचुरल मॉलिक्यूल है जो बॉडी में बहुत सारा फंक्शन करता है। स्पेशल इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स में दो तीन दिन में खुद ही ठीक हो जाता है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा सेवर पेन है, बहुत दिक्कत है, तो डॉक्टर से सलाह लिया जा सकता है। डिसमेनोरिया का दूसरा प्रकार होता है सेकेंडरी डिसमेनोरिया। यह 30 से 45 वर्ष की आयु वाली वृद्ध महिलाओं में अधिक आम स्थिति है। यह चिकित्सा की इन स्थितियों में हो सकता है। पहला है फाइब्रॉइड। ये गैर कैंसर वाले ट्यूमर है जो गर्भ में या उसके आसपास बढ़ सकते हैं और दर्दनाक मासिक धर्म का कारण बन सकते हैं। दूसरा है एंडोमेट्रियोसिस। यह एक विकार है जिसमें कोशिकाएं जो आमतौर पर गर्भाशय में होती है, अंडाशय और फैलोपियन ट्यूब जैसे अन्य प्रजनन भागों में बढ़ती है, जिससे दर्दनाक माहवारी होती है। तीसरा है एडिनोमायोसिस। यह एक विकार है जिसमें सामान्य रूप से गर्भाशय को घेरने वाले ऊतक गर्भाशय की मांसपेशियों की दीवार के भीतर बढ़ने लगते हैं, जिससे मासिक धर्म अधिक दर्दनाक हो जाता है। चौथा है पेल्विक सूजन रोग। महिला प्रजनन अंगों, गर्भाशय, फैलोपियन ट्यूब और अंडाशय के सभी हिस्से संक्रमित हो जाते हैं, जिससे गंभीर सूजन और दर्दनाक मासिक धर्म होता है। तो दोस्तों, यह तो थे पीरियड्स में दर्द होने के कारण जो नॉर्मल भी हो सकते हैं और किसी बीमारी के कारण भी हो सकते हैं, इसलिए अधिक दर्द होने पर अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। अब आइए दोस्तों, पीरियड्स में होने वाले दर्द के लिए हम आपको कुछ घरेलू उपाय बता सकते हैं जिनको आजमा कर आप आराम महसूस कर सकते हैं।
ये घरेलू उपचार सरल है और मासिक धर्म पीरियड के दर्द को कम करने में आपकी मदद कर सकते हैं। पहला है हीटिंग पैड। पीरियड्स में दर्द से राहत पाने के लिए आप अपने पेट पर हीटिंग पैड या गर्म पानी की बोतल तौलिए में लपेट कर रख सकती है। गर्मी पेट की मांसपेशियों को आराम देने और मांसपेशियों के तनाव को कम करने में सहायता कर सकती है। गर्मी रक्त परिसंचरण में भी सुधार कर सकती है और जमाव और सूजन को कम कर सकती है। यह पीरियड्स के दौरान मांसपेशियों में ऐंठन और तंत्रिका संपीड़न के कारण होने वाले दर्द में राहत दिलाने में सहायता करता है। नंबर टू, व्यायाम। दर्दनाक माहवारी के दौरान व्यायाम करना कठिन लग सकता है, लेकिन यह दर्द से राहत दिलाने में मदद करता है। आप हल्की तैराकी, पैदल चलना या साइकिल चलाना कर सकते हैं। यह मासिक धर्म के दर्द को कम करने में मदद कर सकता है। व्यायाम दर्द को रोकने वाले रसायनों के उत्पादन को बढ़ाकर दर्द से राहत दिलाने में सहायता करता है। आप योग या पिलाटेस शारीरिक शक्ति में सुधार के लिए आजमा सकते हैं, जो आपके मासिक धर्म के दौरान होने वाले दर्द और परेशानी से ध्यान भटकने में मदद कर सकता है। तीसरा है गर्म स्नान या शावर। आप गर्म पानी से स्नान या स्नान करने का प्रयास कर सकते हैं। गर्मी दर्द को दूर करने और मांसपेशियों को शांत करने में मदद करने के लिए जानी जाती है। गर्म स्नान या शॉवर की गर्मी आराम करने और मासिक धर्म के दर्द को कम करने में मदद कर सकती है। चौथा है मालिश। आप अपने पेट के चारों ओर हल्की गोलाकार मालिश करने का प्रयास कर सकते हैं। इससे पीरियड्स के दर्द को कम करने में मदद मिल सकती है। यह एक सरल और प्रभावी उपाय है। पांचवा है जीवन शैली में बदलाव। धूम्रपान बंद करने या कम करने से मासिक धर्म के दर्द में मदद मिल सकती है। उच्च फाइबर वाले खाद्य पदार्थ या भरपूर मात्रा में सलाद और सब्जियां खा सकते हैं। अपने दैनिक आहार में विटामिन ई की खुराक शामिल करने से मासिक धर्म के दर्द में बहुत मदद मिल सकती। केक, चॉकलेट और बिस्कुट जैसे मीठे खाद्य पदार्थों का सेवन कम से कम करना चाहिए। जीवन शैली में इनमें से कोई भी बदलाव करने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें। उचित परामर्श के बिना जीवन शैली में महत्वपूर्ण बदलाव करना आपके स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचा सकता है। तो दोस्तों, यह थी एक नॉलेज भरी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं एक अगली नॉलेज भरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।